Welcome friends, स्वागत है आपका फिर से Mata Savitri Kitchen में। आज मैं Orange Mojito, Virgin Mojito और Cucumber Mojito, तीन तरह के मोहितोस बता रही हूँ आपको बनाना। फ्रेंड्स ये बहुत ही रिफ्रेशिंग ड्रिंक्स होते हैं। देखिए फ्रेंड्स, Orange Mojito बनाने के लिए मैंने एक ग्लास ले लिया है, इसमें फ्रेश मिंट लीव्स डाल रही हूँ, नींबू स्लाइसेस कटे हुए वो ऐड कर रही हूँ मैं। उसके बाद अगर आपके पास ऑरेंज स्लाइसेस आप उसको ऐड कर दीजिए। उसके बाद किसी भी मडलर की मदद से आप उसे अच्छे से क्रश कर लीजिए ताकि उसमें से सारे जूसेस निकल जाएँ। ये बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, इसे ज़रूर बना के घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। उसके बाद फ्रेंड्स आपको जैसा मीठा पसंद हो उस हिसाब से आप शुगर पाउडर या शुगर कुछ भी ऐड कर सकते हैं। मैंने एक टेबल स्पून शुगर ऐड किया है, आइस क्यूब्स ऐड कर रही हूँ। आप अपनी चॉइस से उसकी क्वांटिटी घटा बढ़ा सकते हैं। नींबू के slices, friend fresh mint leaves, friends ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और पहले से ही मैंने ऑरेंज जूस निकाल के रखा है, उसे ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो मार्केट से ऑरेंज जूस लेके उसको भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद मैं ये एक चम्मच की मदद से इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी ताकि जो नीचे चीज़ें बैठी हैं वो भी ऊपर आ जाएं, आइस क्यूब्स वगैरह, और फ्रेंड्स चीनी अच्छे से मिल जाए इसमें। उसके बाद मेरे पास ऑरेंज के स्लाइसेस है, उससे मैं ग्लास को सजा देती हूँ, ये जिससे ये देखने में भी खूबसूरत लगने लगेगा। और फ्रेंड्स ये देखिए मेरा Orange Mojito बनके तैयार है। फ्रेंड्स अब मैं Virgin Mojito बना लेती हूँ, जिसके लिए देखिए मैंने एक ग्लास ले लिया है। इसमें मैंने नींबू के slices, fresh mint leaves add किए हैं। उसके बाद किसी भी मडलर की मदद से आप इसको क्रश कर लीजिएगा। आपके पास कोई लकड़ी का टुकड़ा हो उसे भी आप क्रश कर सकते हैं ताकि इसमें से सारे जूसेस निकल जाए। ये बहुत ही टेस्टी ड्रिंक बन के तैयार होता है, बहुत ही रिफ्रेशिंग होता है फ्रेंड्स। देखिए उसके बाद मैं इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ। आप शुगर या शुगर पाउडर कुछ भी ऐड कर सकते हैं। मैंने एक टेबल स्पून लिया है शुगर, इसको ऐड कर लिया मैंने। नींबू के स्लाइसेस लिए हैं मैंने, आइस क्यूब्स लिया है फ्रेंड्स। आइस क्यूब्स अपने चॉइस के हिसाब से आप घटा बढ़ा सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स फ्रेश मिंट लीव्स आप ऐड कर दीजिएगा इसमें एक्स्ट्रा, जो बहुत ही टेस्टी खूबसूरत दिखते भी हैं फ्रेंड्स और टेस्टी लगता भी है पीने में। और ये मेरे पास सोडा पड़ा हुआ था, सोडा ऐड कर दे रही हूँ मैं। ये इजीली मार्केट में अवेलेबल है, आप वहाँ से ले सकते हैं। ये देखिए मैंने सोडा ऐड कर दिया। अब इसको किसी भी चम्मच की मदद से इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं ताकि शुगर मिक्स हो जाए अच्छे से और सारी चीज़ें ऊपर को आ जाए। देखिए कितना खूबसूरत दिख रहा है ये, ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुआ है फ्रेंड्स। आप नींबू के स्लाइसेस से ग्लास को सजा दीजिए फ्रेंड्स। किसी भी रेस्टोरेंट में आप जाइएगा ये दो ढाई सौ से कम का नहीं मिलेगा। मैंने दस पंद्रह रुपये में बनाना आपको बता दिया है। ये देखिए मेरा बहुत ही रिफ्रेशिंग Virgin Mojito बन के तैयार हो गया फ्रेंड्स। इसे घर में बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स मैं Cucumber Mojito बना लेती हूँ, जिसके लिए देखिए एक मैंने कुकुम्बर ले लिया है। इसके दोनों तरफ से जो कड़वापन आता है उसको काट के मैं ऐसे देखिए रगड़ के थोड़ा सा इसमें से कड़वापन निकाल लूँगी। दोनों तरफ से ऐसे ही करेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए वाइट वाइट सा निकलता है जो अगर कड़वा रहता है तो। उसके बाद इसको पील कर लेंगे फ्रेंड्स, इसका छिलका उतार लेंगे।
फ्रेंड्स इसको पहले धुल लीजिएगा अच्छे से। उसके बाद फ्रेंड्स इसका जूस निकाल लेते हैं हम। ये देखिए कुकुम्बर का मैंने जूस निकाल लिया है फ्रेंड्स। अब इसको बना लेते हैं। Cucumber Mojito बनाने के लिए देखिए फ्रेंड्स मैंने एक ग्लास ले लिया है। इस ग्लास में देखिए मैं ये नींबू के स्लाइसेस डाल रही हूँ, कटे हुए फ्रेश मिंट लीव्स डाल रही हूँ। इसको फ्रेंड्स क्रश करेंगे हम किसी भी मडलर की मदद से, अच्छे से क्रश कर लेंगे ताकि मिंट के भी, मिंट लीव्स के भी और नींबू के भी फ्रेंड्स रस निकले और उसमें जाए। ये देखिए मैंने एक्स्ट्रा नींबू स्लाइसेस कटे हुए डाले हैं। फ्रेंड्स इससे क्या होता है, देखने में भी टेस्टी लगता है और पीने में भी टेस्ट आता है। ये देखिए आइस क्यूब्स मैं ऐड करी हूँ चार से पाँच, आप अपने चॉइस से ऐड कर सकते हैं। शुगर मैंने ऐड किया है एक टीस्पून। फ्रेंड्स आप शुगर पाउडर भी ले सकते हैं। उसके बाद फ्रेश मिंट लीव्स ऐड कर लिया है मैंने। उसके बाद फ्रेंड्स कुकुम्बर का जो जूस था वो ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स आप सिर्फ कुकुम्बर के जूस से भी इसे बना लेते हैं, बना सकते हैं, अपने चॉइस है आपकी। और अगर नहीं तो आप, आप मार्केट में जो ड्यू या फिर लिमका ये नींबू फ्लेवर के जो मिलते हैं फ्रेंड्स, इसे आप ऐड कर सकते हैं। ये देखिए मेरे पास फ्रेंड्स लिमका है, मैं इसके ऐड कर दे रही हूँ। इससे इसका टेस्ट और बढ़ जाता है, बहुत खूबसूरत दिखता है फ्रेंड्स और टेस्टी बनता है। इसे फ्रेंड्स चम्मच की मदद से हम हिला देते हैं ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। और ये देखिए फ्रेंड्स किसी भी मैंने मेरे पास कुकुम्बर के स्लाइसेस कटे हुए थे, मैं उससे ग्लास को सजा देती हूँ। आप चाहे तो नींबू के स्लाइसेस को से भी सजा सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स मेरा Cucumber Mojito बन के तैयार हो गया। बहुत ही रिफ्रेशिंग, बहुत ही टेस्टी Cucumber Mojito बन के तैयार हो गया। इसे बना के जरूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। और ये देखिए फ्रेंड्स मैंने Virgin Mojito, Orange Mojito और Cucumber Mojito, तीन तरह के मोहितोज आपको बनाए हैं। ये समर ड्रिंक्स के बहुत ही बेटर ऑप्शंस है। इसे बना के फ्रेंड्स घर में जरूर ट्राई कीजिएगा और मेरे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा आपको मेरी कैसी रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगे तो फ्रेंड्स थम्स अप का बटन दबाइएगा। और फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको मेरे सारे नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।